हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to my YouTube channel Medicalmohanish. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आज हम पढ़ेंगे class 11th unit 1 chapter 2 biological classification, और उसमें आज का टॉपिक होगा protista kingdom. तो चलिए स्टार्ट करते हैं protista kingdom. तो फ्रेंड्स, इस किंगडम में यूकैरियोटिक और यूनिसेल्युलर जीवों को रखा गया है। तो फ्रेंड्स, यूकैरियोटिक कहने का अर्थ इस प्रकार के न्यूक्लियस से है जो अपने चारों ओर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से घिरी हुई होती है और जिसके अंदर न्यूक्लियस ऑर्गेनेल, केंद्रकीय पदार्थ वेल डेवलप्ड होते हैं। ऐसे केंद्रक को हम कहते हैं यूकैरियोटिक न्यूक्लियस, जो कि यूकैरियोटिक वर्ड से ही पता चल रहा है, क्योंकि यू का मतलब होता है ट्रू और कैरियोटिक का मतलब होता है न्यूक्लियस। तो फ्रेंड, protista वर्ड का सबसे फर्स्ट टाइम यूज़ किया गया था अर्नेस्ट हिकल के द्वारा। तो फ्रेंड्स, protista kingdom में निम्नलिखित ऑर्गेनिज्म को अपन ऐड किए हैं और वो ऑर्गेनिज्म है, चलो दीदी एक साथ पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, इस ट्रिक के लिए मैं ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। तो हमारे ट्रिक के अकॉर्डिंग protista kingdom के ऑर्गेनिज्म हो गए chrysophyte, dinoflagellate, euglenoids, slime mould और प्रोटोजोअन्स, जिसमें से फर्स्ट स्टार्टिंग के तीन ऑर्गेनिज्म फोटोसिंथेटिक हैं और लास्ट के दो organism non photosynthetic. Protista kingdom में मोस्टली ऑर्गेनिज्म एक्वेटिक होते हैं, जो कि फ्रेश वाटर और मराइन वाटर दोनों में ही पाए जाते हैं। protista kingdom के जेनेटिक मटेरियल को प्रोटिस्टिन जीनोम कहा गया है, जो कि सेल प्लाज्म में धंसा हुआ होता है और एक स्पष्ट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि protista में यूकैरियोटिक जीवों को रखा गया है, तो उस हिसाब से protista के सेल के सेल प्लाज्मा में मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल जैसे कि mitochondria, Golgi body, endoplasmic reticulum पाए जाते हैं। protista kingdom में लोकोमोशन सिलिया, फ्लैजिला या फिर स्यूडोपोडिया के थ्रू होता है। साथ ही protista में रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों ही प्रकार का होता है। तो चलिए हमारे protista kingdom के first group of organism chrysophytes को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, क्राइसोफाइट में डायटम और डेस्मिड को रखा गया है, जहाँ पे डेस्मिड को गोल्डन एल्गी भी कहते हैं। क्राइसोफाइट ग्रुप के प्रोटिस्ट यूनिसेल्युलर, माइक्रोस्कोपिक और फाइटोप्लैंक्टन नेचर के होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो जल में निष्क्रिय रूप से तैरते हैं, कहने का अर्थ जलधारा की दिशा के साथ। क्राइसोफाइट फ्रेश वाटर और मराइन वाटर दोनों में ही पाए जाते हैं। क्राइसोफाइट्स जलीय प्राणियों के लिए भोजन का मुख्य स्रोत है। तो चलिए पढ़ते हैं हमारा फर्स्ट क्राइसोफाइट डायटम।
Diatom photosynthetic plant like unicellular protist है, जो कि हमारे पूरे प्लानेट में एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसका सेल वॉल ट्रांसपेरेंट होता है। डायटम के सेल वॉल में सेल्यूलोज नहीं होता, जबकि पैक्टिन और सिलिका होता है। डायटम के सिलिका युक्त सेल वॉल को सेल या कवच भी कहते हैं। अब डायटम के इसी सिलिका युक्त सेल को फ्रस्ट्यूल कहते हैं। डायटम के सिलिका युक्त फ्रस्ट्यूल चमकदार होते हैं, जिस कारण डायटम को डायमंड ऑफ सी कहते हैं। डायटम का सिलिका युक्त फ्रस्ट्यूल आसानी से नष्ट नहीं होता है। डाइएटम की यही सिलिका युक्त फ्रस्ट्यूल करोड़ों वर्षों तक वाटर सरफेस में इकट्ठा होकर एक पदार्थ डाईएटोमाइट बनाते हैं। इसी डाईएटोमाइट का यूज़ पॉलिशिंग मटेरियल के रूप में, ऑयल और सिरप के फिल्टर में और रेफ्रिजरेटर में इंसुलेटरी मटेरियल के रूप में किया जाता है। डाइएटम को समुद्र का मुख्य उत्पादक प्रोड्यूसर माना जाता है। अब पढ़ते हैं second chrysophyte desmids, golden algae. तो फ्रेंड्स, डेस्मिड के बारे में हमारे बुक में ज़्यादा दिया तो नहीं है, लेकिन डेस्मिड्स में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है, जो कि मोटाइल स्पोर के थ्रू होता है और इन्हीं मोटाइल स्पोर को कहते हैं जू स्पोर। तो फ्रेंड्स, अब हमारा सेकंड ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म आता है डाइनोफ्लैजिलेट। तो friends, dinoflagellate photosynthetic unicellular aquatic protist है, जो कि अधिकतर समुद्र जलीय होता है और कुछ डाइनोफ्लैजिलेट हैं जो कि स्वच्छ जलीय होते हैं। चूँकि हमको डाइनोफ्लैजिलेट के नाम से ही पता चल रहा है डाइनोफ्लैजिलेट मतलब जिसमें दो फ्लैजिला पाया गया है उसको हम कह रहे हैं डाइनोफ्लैजिलेट। डाइनोफ्लैजिलेट का सेल वॉल आउटर सरफेस में एक कठोर सेल्यूलोज के प्लेट से बना होता है, जिसे हम कहते हैं थीका। जैसा कि हमें पता है डाइनोफ्लैजिलेट में दो फ्लैजिला पाया जाता है, जिसमें से एक फ्लैजिला लॉन्जिट्यूडिनल एक्सिस पे होता है और दूसरा फ्लैजिला ट्रांसवर्सली दोनों प्लेटों के बीच में जो खांच पाया जाता है उसमें होता है। डाइनोफ्लैजिलेट में लोकोमोशन स्पिनिंग ऑफ टॉप के थ्रू होता है और इसीलिए इसे स्पिनिंग बाई फ्लैजिलेट भी कहते हैं। डाइनोफ्लैजिलेट ब्लू, ग्रीन, येलो और ब्राउन कलर के होते हैं। रेड टाइड्स, कभी-कभी समुद्र में जब रेड डाइनोफ्लैजिलेट में तेज़ी से मल्टीप्लिकेशन होता है तो इनका नंबर वाटर बॉडी में तेज़ी से बढ़ने लगता है, जिस कारण समुद्र जल का कलर रेड दिखाई देता है और इसलिए इन्हें हम कहते हैं रेड टाइड्स, जिसका एग्जाम्पल है गोनियालक्स रेड डाइनोफ्लैजिलेट। कुछ डाइनोफ्लैजिलेट ऐसे भी होते हैं जो समुद्र के जल में टॉक्सिन रिलीज करते हैं और इसी टॉक्सिन के रिलीज होने के कारण समुद्र के जल की मछलियाँ मरने लगती हैं और इसका भी एग्जाम्पल वही है गोनियालक्स।
कुछ डायनोफ्लैजिलेट ऐसे भी होते हैं जो नाइट में लाइट जनरेट करते हैं और इसी इंसिडेंस को कहते हैं बायोल्यूमिनेसेंस। ये डायनोफ्लैजिलेट अपने एटीपी के एनर्जी को लाइट में चेंज करते हैं और इसका एग्जाम्पल है सेरेटियम और नॉक्टिल्यूका। तो चलिए अब आता है हमारा third group of organism euglenoids. तो friends, euglenoid unicellular fresh water photosynthetic protist है। यूग्लिनॉइड्स मोस्टली स्टैग्नेंट वाटर मतलब रुके हुए पानी में पाए जाते हैं, जिसका एग्जाम्पल है यूग्लिना। यूग्लिनॉइड के साइटोप्लाज्म में क्रोमेटोफोर पाए जाते हैं, जिनमें क्लोरोफिल ए एवं क्लोरोफिल बी पिगमेंट पाया जाता है, जिस कारण ये पौधे के समान फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। यूग्लिना के बॉडी में सबसे बाहरी रिच प्रोटीन लेयर को कहते हैं पेलिकल। यूग्लिना में दो फ्लैजेला होता है, जिसमें से एक फ्लैजेला बड़ा होता है और ये कोशिका से बाहर निकला हुआ होता है और इसी फ्लैजेला की हेल्प से यूग्लिना लोकोमोशन कर पाता है, जब दूसरा फ्लैजेला छोटा एवं अवशेषी होता है। यूग्लिना में न्यूट्रिशन दो प्रकार का होता है। लाइट के प्रेजेंस में यूग्लिना प्लांट लाइक, कहने का मतलब ऑटोट्रॉफिक होता है, और लाइट के एब्सेंस में यूग्लिना हेटेरोट्रॉफिक होके अपने से छोटे ऑर्गेनिज्म का प्रीडेटिंग करता है। तो फिर यूग्लिना में ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी होता है और हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी होता है। तो इस बेसिस पे हम कहेंगे कि यूग्लिना में मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है। यूग्लिना के क्रोमेटोफोर में फूड स्टोर होता है, जो कि पैरामाइलम ग्रेन्यूल के रूप में क्रोमेटोफोर के बाहर साइटोप्लाज्म में होता है। यूग्लिना के बॉडी में कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल पाया जाता है, जो कि बॉडी में इंटर करने वाले एक्स्ट्रा वाटर को बाहर निकालने में हेल्प करता है। तो इस प्रकार कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल एक्स्ट्रा वाटर को बाहर निकाल के ऑस्मोटिक बैलेंस में हेल्प कर रहा है। यूग्लिना में asexual reproduction longitudinal binary fission के थ्रू होता है। अब नेक्स्ट आता है slime mould. Slime mould unicellular saprophytic एक कोशिकीय मृतोपजीवी प्रोटिस्ट है। स्लाइम मोल्ड सेप्रोफिटिक या फिर मृतोपजीवी इसलिए है क्योंकि स्लाइम मोल्ड डेड प्लांट के पत्ती से और उनके तने से भोजन प्राप्त करता है। प्लाज्मोडियम। तो फ्रेंड्स, स्लाइम मोल्ड के थैलस के समान स्ट्रक्चर को अपन कहते हैं प्लाज्मोडियम। थैलस कहने का मतलब ऐसा स्ट्रक्चर से है जिसमें जड़, तना और पत्ती ये तीनों ही एब्सेंट हो, उस स्ट्रक्चर को अपन कहते हैं थैलस। सूटेबल कंडीशन में बहुत सारे स्लाइम मोल्ड एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं और आपस में फ्यूज हो जाते हैं, जिससे कि मल्टीन्यूक्लियस थैलस के समान एक स्ट्रक्चर बनता है और उसे अपन कहते हैं प्लाज्मोडियम।
अनफेवरेबल कंडीशन में यही प्लाज्मोडियम डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं और फ्रूटिंग बॉडी बनाते हैं। और इसी फ्रूटिंग बॉडी के अंदर में स्पोर्स होते हैं जो कि ट्रू वॉल से घिरे होते हैं। और इसी ट्रू वॉल के कारण ये स्पोर कई सालों तक एकदम कठिन से कठिन सिचुएशन में भी ये टिके रहते हैं। ये स्पोर हवा के थ्रू डिस्पर्स हो जाते हैं और फेवरेबल कंडीशन आने के बाद ये अंकुरित होकर फिर से नया स्लाइम मोल्ड में चेंज हो जाते हैं। स्लाइम मोल्ड के लैंगिक चक्र में, सेक्सुअल साइकिल में जाइगोट सेल फ्यूजन के थ्रू बनता है। अब हमारा सबसे आखिरी protista आता है प्रोटोजोअन्स। प्रोटोजोअन्स यूनिसेलुलर protista है जो कि सारे के सारे हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, विषमपोषी होते हैं। अब ये विषमपोषी में परजीवी या फिर मृतोपजीवी, पैरासिटिक, सैप्रोफिटिक हो सकते हैं। और इसी यूनिसेलुलर प्रोटोजोअन को जंतुओं का पूर्वज माना जाता है। प्रोटोजोअन को उनके लोकोमोटिव ऑर्गन के बेस पे अपन चार ग्रुप में बांटते हैं, जिसमें से फर्स्ट है अमीबॉइड प्रोटोजोअन, सेकंड है स्पोरोजोअन, थर्ड है फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन और फोर्थ और लास्ट है सिलिएटेड प्रोटोजोअन, जिसको आप ऐसा कुछ याद कर सकते हो। तो चलिए फर्स्ट पढ़ते हैं अमीबॉइड प्रोटोजोअन। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसका एग्जाम्पल अमीबा होगा और अपन को पता है कि अमीबा में लोकोमोटिव ऑर्गन होता है स्यूडोपोडिया। तो हमारे अमीबॉइड प्रोटोजोअन का लोकोमोटिव ऑर्गन हो गया स्यूडोपोडिया, जो कि दो चीज़ में हेल्प करता है। फर्स्ट लोकोमोशन में हेल्प तो करता ही है, सेकंड ये प्रीडेटिंग में भी हेल्प करता है, भोजन पकड़ने में, शिकार करने में। ये प्रोटोजोअन फ्री लिविंग और पैरासिटिक, स्वतंत्र जीवी, परजीवी दोनों ही प्रकार के होते हैं। तो फिर जो फ्री लिविंग अमीबॉइड प्रोटोजोअन होते हैं वो स्वच्छ जल में भी पाए जाते हैं और समुद्र के जल में भी पाए जाते हैं। कुछ समुद्रजीवी अमीबॉइड प्रोटोजोअन ऐसे भी होते हैं जिनके सेल में, कवच में सिलिका पाया जाता है और उसका एग्जाम्पल है रेडियोलेरियन। इस अमीबॉइड प्रोटोजोअन ग्रुप में एक अंतःपरिजीवी एंडो पैरासाइट पाया जाता है और वो है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, जो कि अमीबिएसिस डिसीज का फैक्टर है। अब सेकंड आता है स्पोरोजोअन्स। इस ग्रुप में ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिज्म आते हैं जो अपने कंप्लीट लाइफ साइकिल के किसी न किसी स्टेज में स्पोर फॉर्मेट करते हैं और ये स्पोर बहुत ही ज़्यादा इन्फेक्शियस, संक्रामक होते हैं और उनमें सबसे ज़्यादा बदनाम, कुख्यात, लोक प्रसिद्ध, नोटोरियस स्पोरोजोन है प्लाज्मोडियम, जो कि मलेरिया के लिए जिम्मेदार है।
स्पोरोजोअन में लोकोमोटिव ऑर्गन और कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल एब्सेंट होता है, क्योंकि सारे के सारे स्पोरोजोअन तो एंडोपैरासिटिक होते हैं। अब चूंकि ये एंडोपैरासिटिक होते हैं तो उनको ना ऑस्मोटिक बैलेंस करने की ज़रूरत है और ना उनको लोकोमोटिव ऑर्गन की, क्योंकि वो तो अपने बॉडी के फ्लो के साथ यहाँ से वहाँ होते रहते हैं, ब्लड में, सेल्स में। अब थर्ड आता है फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन। इसके भी नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें लोकोमोटिव ऑर्गन होगा flagella. Flagellated protozoan free living भी होते हैं और पैरासिटिक भी होते हैं, जिसमें से पैरासिटिक फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन का एग्जाम्पल है ट्राइपेनोसोमा। और इस पैरासिटिक फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन से ह्यूमन में एक डिसीज होता है जिसका नाम है अफ्रीकन स्लीपी सिकनेस। और इस अफ्रीकन स्लीपी सिकनेस डिसीज का वेक्टर होता है सीसी फ्लाई ग्लोसिएना। अब हमारा अंतिम लास्ट प्रोटोजोअन आता है सिलिएटेड प्रोटोजोअन। तो इसके भी नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें लोकोमोटिव ऑर्गन होगा सिलिया, जो कि इसमें हजारों की संख्या में पाया जाता है, जिस कारण ये फुली एक्टिव होके इजीली मूवमेंट कर सकते हैं। तो फिर जो सिलिएटेड प्रोटोजोअन होते हैं वो बाकी प्रोटोजोअन से कुछ लक्षण में अलग होते हैं, जैसे कि इनकी बॉडी में सिलिया का पाया जाना और इनकी कोशिका में दो अलग-अलग साइज के न्यूक्लियस का पाया जाना, जिसमें कि जो सबसे बड़ा न्यूक्लियस होगा उसको अपन कहेंगे मैक्रो न्यूक्लियस और जो छोटा न्यूक्लियस उसको अपन कहेंगे माइक्रो न्यूक्लियस। तो फिर जो मैक्रो न्यूक्लियस होगा उसका काम मेटाबॉलिक एक्टिविटी को कंट्रोल करना होगा और जो माइक्रो न्यूक्लियस रहेगा उसका काम रहेगा जेनेटिक और रिप्रोडक्टिव एक्टिविटी को कंट्रोल करना। इस सिलिएटेड प्रोटोजोअन के बॉडी में एक सेल माउथ या फिर गलेट नाम का एक स्ट्रक्चर होता है और इस सेल माउथ या फिर गलेट में बहुत सारे सिलिया पाए जाते हैं और इसी सिलिया के मूवमेंट के कारण जो इनका भोजन होता है वो वाटर बॉडी से इनके बॉडी में इंटर करता है। साथ ही इनके बॉडी सरफेस में सेल एनस भी पाया जाता है, जो कि इनडाइजेस्टिव फूड को बाहर निकालने में हेल्प करता है। और इसका एग्जाम्पल है पैरामीशियम। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का कंप्लीट वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलता हूँ फ्रेंड्स अब मैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।